लुब्रिकेंट का बिजनेस बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल बिजनेस है। कारण है लुब्रिकेंट के बिजनेस में अप्लाई करने के लिए उतना मारा मारी नहीं है, लोगों को पता ही नहीं है कि किस तरीके से हम एचपी का लुब्रिकेंट का बिजनेस हम कर सकते हैं। जैसे इसमें मोबिल हो गया या वेरियस टाइप के इसमें अदर लुब्रिकेंट्स हो गए जो गाड़ियों में यूज़ होते हैं, two wheeler, four wheeler, three wheeler, trucks, हर चीज़ का अलग अलग लुब्रिकेंट आता है, अलग अलग शेप एंड साइज में, अलग अलग क्वांटिटी में। लेकिन इसके बिजनेस में कैसे एंटर करें ये लोगों को पता ही नहीं है, जबकि लुब्रिकेंट का business one of the most profitable business में से एक है। वीडियो के अंत में बताऊंगा कितना रुपया प्रॉफिट आप कमा सकते हैं। ये बहुत ही प्रीमियम लेवल का बिजनेस है मेरे नज़र में, क्योंकि हिंदुस्तान पेट्रोलियम में आपने एचपी का गैस एजेंसी देखा होगा, एचपी का पेट्रोल पंप के बारे में बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, लेकिन HP lubricants का वीडियोस आज मैं पहली बार अपने चैनल पे ला रहा हूं, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होगा। Hindustan petroleum corporation limited HPCL ये एक मेन कंपनी है जहां से HP lubricants बनता है। HP lubricants अभी की डेट में भारत का लार्जेस्ट लुब्रिकेंट मार्केटर है। यस, इंडिया का लार्जेस्ट है। और भी कंपनियां होंगी लेकिन एचपी का अपना अलग नाम है। साढ़े तीन सौ ग्रेड से ज़्यादा के इनकी लुब्रिकेंट्स है, स्पेशलिटीज़ है। ग्रीज हो गया, गाड़ी में ग्रीज डालते हैं ना, वो हो गया। ये सारी चीज़ों की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी खुद करती है। इनका अपना ऑटोमेटिक प्लांट है, इनका अपना खुद का फैक्ट्री है। और ये लुब्रिकेंट कहाँ पे यूज़ होता है तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में हो गया, इसके बाद बड़े बड़े फैक्ट्रीज में, माइनिंग कंस्ट्रक्शन में यूज होता है, एग्रीकल्चर में होता है, डिफेंस के सेक्टर, रेलवेज के सेक्टर में, हर जगह इसका यूज होता है। चलिए, चूंकि ये बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेड ब्रांड है तो इसके बारे में और एक्स्ट्रा बात करने से फ़ायदा नहीं, बात सीधा काम की करते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? एचपी का लुब्रिकेंट distributorship बनना इतना आसान भी नहीं है जितना आपने शुरू में सोच लिया होगा। जी, थोड़ा सा टफ क्राइटेरिया है, इसीलिए इसमें प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही हाई लेवल का मार्जिन है। सबसे पहले तो इन्होंने बेसिक क्राइटेरिया दिया हुआ है कि जो भी लोग होंगे वो भारत के सिटीजन होने चाहिए, इक्कीस साल से ज़्यादा का होना चाहिए, लेकिन साठ साल से कम का उम्र होना चाहिए, कम से कम दसवां पास होना चाहिए। आपका कोई डिग्री ना भी हो तभी भी चलेगा। और आप प्रोप्राइटरशिप पार्टनरशिप फर्म के तौर पे आप अप्लाई कर सकते हैं, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी भी आप बना के कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपका एक एक्सपीरियंस होना चाहिए एफएमसीजी टायर बैटरीज में, तो उसको ये ज़्यादा तरजीह देंगे। कारण है कि कंपनी प्रॉपर वे में एक टेस्ट भी लेती है, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। कैंडिडेट जो भी रहेंगे उनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए। HP lubricant distributorship लेने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट हो गई, तो सबसे पहले इसमें हो गया स्पेस, जिसको स्पेस में दो टाइप का स्पेस चाहिए होगा। पहला हो गया एक शॉप जो मेन मार्केट में होगा, जहां से कोई भी पर्सन आके ख़रीद सकता है, और एक हो गया इसमें गोडाउन, जहां पर आप सारे लुब्रिकेंट्स को आप वहां पे स्टोर करेंगे। तो दो टाइप का स्पेस आपको चाहिए होगा। कितना स्पेस चाहिए होगा?
वेल, ऑफिस के लिए ज़्यादा नहीं चाहिए, आप डेढ़ सौ स्क्वायर फीट दस बाई दस के स्पेस में भी काम शुरू कर सकते हैं, लेकिन गोडाउन कम से कम पाँच सौ स्क्वायर फीट चाहिए ही चाहिए होगा। आप दोनों ही रेंटेड रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आपका खुद का नहीं भी होगा तब भी चलेगा। जहाँ भी आपका ऑफिस रहेगा वहाँ पे प्रॉपर इक्विपमेंट होना चाहिए, यानी कि जो भी ऑफिस में इक्विपमेंट होता है, कंप्यूटर हो गया, इंटरनेट का हो गया, ये सारी चीज़ें बेसिक हो गई, वो होना चाहिए आपका। आपके पास गाड़ी भी होनी चाहिए, गाड़ी का भी रिक्वायरमेंट है, एक टेम्पू लेना पड़ सकता है और छोटा ट्रक लेना पड़ सकता है, और स्टाफ। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की, जो सबसे मेजर पार्ट है, लेकिन उससे पहले मैं लेकर चलता हूँ इनकी Website पर और दिखाता हूँ HP lubricants का। ये है H P lubricants dot in company का ऑफिशियल Website. यहाँ पर जब आप आएंगे तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन दिया गया रहेगा जो मैंने पहले ही बता दिया। ऑटोमेटिव ऑयल हो गया, इंडस्ट्रियल ऑयल हो गया, स्पेशलिटी हो गया, ग्रीज हो गया, मरीन ऑयल हो गया। तो आप जो डिस्ट्रीब्यूटर बनेंगे आपको ये सब में कभी नहीं काम मिलेगा, आपको जनरली ऑटोमेटिव ऑयल में ही काम मिलेगा। और जो एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री हो गया, या अगर आपके आसपास में कोई फैक्ट्री वगैरह तो वहाँ पे आपको फ़ायदा मिल सकता है। चलिए सबसे पहले हम ज़रा प्रोडक्ट देख लेते हैं। तो इनके प्रोडक्ट में क्या क्या है, automotive oil, industrial oil, specialities, greases. चलिए सबसे पहले ऑटोमोटिव ऑयल, क्योंकि सबसे ज़्यादा यहीं पे आपकी बिक्री होने वाली है। गाड़ियों में ही सबसे ज़्यादा लुब्रिकेंट का खर्चा भी है। टाइप की गाड़ियों में होगा तो ये इस टाइप का गाड़ी हो गया, ब्रेक फ्लूइड हो गया, इलेक्ट्रिक व्हीकल या हाइब्रिड रेंज में भी ये सब चीज़ें लगती हैं। लुब्रिकेंट एकमात्र ऐसा चीज़ है जो कि तेल वाली गाड़ी हो या इलेक्ट्रिसिटी वाली गाड़ी हो या सीएनजी पीएनजी कुछ भी हो, वहाँ पे भी ये यूज़फुल है। चाहे गाड़ी कुछ भी हो जाए, लुब्रिकेंट तो चाहिए ही चाहिए। इस टाइप का लुब्रिकेंट आपको यूज़ करने होंगे। अब आपने समझ लिया प्रोडक्ट। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। इस काम को स्टार्ट करने के लिए आपके पास कम से कम इन्वेस्टमेंट, अगर देखिए छोटे शहर में अगर आप ओपन करने जा रहे हैं तो 25 लाख का इन्वेस्टमेंट लगेगा। छोटे शहर in the sense, in the sense यानी कि एक मंथ में कम से कम 15,000 लीटर आप अगर खर्च करने का कैपेबिलिटी वाले शहर में है तो वहाँ पे आपको 25 लाख का इन्वेस्टमेंट चाहिए होगा, 15,000 या उससे कम। नेक्स्ट, अगर आप वैसे जगह पे हैं, वैसे इंडस्ट्रियल जगह पे हैं जहाँ पे आपका खर्च काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, यानी बिक्री बहुत ज़्यादा हो सकता है, तो वहाँ पर आपका जो इन्वेस्टमेंट जाएगा वो 50 लाख रुपया जाएगा इन्वेस्टमेंट, ठीक है।
अगर आपके पास इतना इन्वेस्टमेंट नहीं है तो आप चाहें तो पीएमईजीपी स्कीम में अप टू 20 लाख तक का लोन ले सकते हैं, जहां पर आपको सब्सिडी भी मिलता है 25% से 35% तक का। वहीं आप चाहें तो अगर आपका इससे लोन अमाउंट का ज़्यादा का रिक्वायरमेंट है 20 लाख से, तो आप चाहें तो CGTMSE scheme में जाकर लोन ले सकते हैं, वहां पर आपको 2 करोड़ तक का लोन मिलता है। लोन से रिलेटेड और भी बहुत टाइप की जानकारी की रिक्वायरमेंट होती है, बहुत टाइप के डॉक्यूमेंट लगते हैं, जैसे प्रोजेक्ट रिपोर्ट हो गया, उद्यम रजिस्ट्रेशन हो गया, इनकम टैक्स रिटर्न हो गया, जीएसटी हो गया। इन सारे डॉक्यूमेंट्स को आप प्राप्त करने के लिए my project report dot com website पर आप विजिट कीजिए। ये इंडिया की नंबर 1 प्रोजेक्ट रिपोर्ट और लोन डॉक्यूमेंट बनाने वाली कंपनी है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा।
अब बताता हूँ आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं शुरू में बोल रहा था। इसमें बेसिकली कंपनी टेस्ट लेती है।
सौ नंबर का टेस्ट कंपनी लेगी इंटरव्यू के दरमियान। क्या क्या टेस्ट लेगी? तो देखेगी आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, उसके पे आपको दस नंबर मिलता है। पर्सनैलिटी पर आपको टेन नंबर मिलेगा। प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है अगर बिजनेस एबिलिटी का तो उसमें थर्टी नंबर मिलते हैं। कैपेबिलिटी टू प्रोवाइड इंफ्रास्ट्रक्चर, आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है तो पंद्रह मिलेगा। और फाइनेंसेस, यानी कि आपके पास खुद के पैसे हैं या आप अरेंज कर सकते हैं कैसे भी, लोन वोन लेके कुछ भी, तो आपको पैंतीस नंबर। ये टोटल सौ नंबर आपको देगी। कारण है कि बहुत सारे कैंडिडेट होंगे तो उसमें से अच्छे कैंडिडेट को ही ये देते हैं। तो इस तरीके से ये मार्किंग करती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आएगा कि प्रॉफिट कितना होगा। यस वेल, इस काम में प्रॉफिट बहुत ही ज़बरदस्त है। HP lubricant distributorship में आपको प्रॉफिट मिलेगा लगभग पचास रुपया पर लीटर के तौर पे प्रॉफिट। या इतना भारी प्रॉफिट मैंने आपको बता दिया, पचास रुपया या उससे थोड़ा सा कम हो सकता है, बट इतना ही है। एक लीटर पे आपको ये कंपनी देने वाली है। कारण है ल्यूब्रिकेंट काफ़ी महंगे आते हैं। आपने देखे होंगे, आप अपने बाइक में भी अगर मोबिल डलवाने के लिए जाएंगे तो उसका कीमत कम से कम चार सौ, पाँच सौ, सात सौ, आठ सौ, छः सौ इस रेंज का होता है। तो उसमें पचास रुपये डिस्ट्रीब्यूटर को भी जाता है। तो आप इमेजिन कर लीजिए कि अगर आप बड़े-बड़े ट्रकों में बेच रहे हैं, बड़े-बड़े ट्रक वालों को दे रहे हैं, या इस टाइप का अगर एक महीने में आपने पंद्रह हज़ार लीटर बेच दिया और पचास रुपये के दर से भी आपको प्रॉफिट मिल गया, तो वो प्रॉफिट कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा आप सोच भी नहीं सकते हैं। अगर आप भी HP lubricant का distributorship लेना चाहते हैं तो कैसे अप्लाई करेंगे, हाउ टू अप्लाई. कंपनी का ऑफिशियल Website है। यहाँ पर आते के साथ ही यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ बिकम अ सी एफ ए या डिस्ट्रीब्यूटर। आप डिस्ट्रीब्यूटर बन सकते हैं या सी एफ ए, जो आपको समझ में आए आप बन सकते हैं। इस पर आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद कंपनी ने पहले ही यहाँ बहुत सारी बातें लिख दी हुई हैं, वो आपको समझ लेना है। नेक्स्ट हो गया कौन कौन से जगह के लिए एडवर्टीजमेंट आया है वो भी आपको पढ़ लेना है, ठीक है। ये चीज़ देख समझ के यहाँ पर नीचे में click here for lube distributor पर आपको अप्लाई, अप्लाई करना है। यहाँ पे एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन होगा पहले, उसके बाद ल्यूब distributorship के लिए आपको अप्लाई होगा, फिर प्रिंट होगा, फिर आप अपना आगे का काम करें। एक बार आप प्रोसेस में जाएंगे आपको खुद ही समझ में आएगा। ये सारा कुछ करने के बाद आपको वेट करना होगा, कम से कम इस प्रोसेस में पूरा होने में डेढ़ महीने का टाइम लगता है। ये बड़े लेवल का काम है, खर्चीला काम है।
इसके अलावा भी मैंने वेरियस टाइप के टॉपिक पर वीडियो बना दिए हैं, कम इन्वेस्टमेंट में भी है, प्रीमियम रेंज के इन्वेस्टमेंट में भी है। आप उसके लिए जाइए हमारे चैनल पर, वहां पर जाइए, विजिट कीजिए वीडियो के सेक्शन में और आप उन सारे वीडियोस को आप आराम से चेकआउट कर सकते हैं। सो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.